हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों अगर आप free fire play store से डाउनलोड करने जा रहे हैं और डाउनलोड करते समय आपके में ऐप कैंट डाउनलोड करके प्रॉब्लम आ जा रहा है या फिर डाउनलोड पेंडिंग शो कर रहा है लेकिन ये स्टार्ट ही नहीं हो रहा है हम लोग का डाउनलोड, या तो फिर आपका 99% के आसपास डाउनलोड हो गया उसके बाद डाउनलोड फाइल का प्रॉब्लम आ जा रहा है free fire में play store में, तब इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लीजिएगा। इसमें मैं एक ऐसा सोल्यूशन बताने वाला हूँ जो इसमें आप play store में कोई भी प्रॉब्लम रहे सभी में ये वर्क करेगा। तो बस वीडियो को आपको शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लेना है। और दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम play store ओपन करके इस सभी प्रॉब्लम के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। उसके लिए मैं play store में free fire सर्च कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर हम लोग के मतलब प्ले का ऑप्शन आ रहा है यार, यहाँ पर ये पहले से ही डाउनलोड है। तो जैसे मैं कोई नया एप्लीकेशन को यहाँ पर ट्राई कर लेता हूँ, जैसे कैंडी क्रश है, इसको मैं इंस्टॉल करने का ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पर पेंडिंग का ऑप्शन आ रहा है और ये स्टार्ट नहीं हुआ है। तो ये पेंडिंग हमेशा के लिए रहेगा, कभी स्टार्ट ही नहीं होगा। आप जितना भी समय तक वेट कर लें ये स्टार्ट ही नहीं होता है। तो इस तरीके का free fire में भी प्रॉब्लम आता है, लेकिन ये यहाँ पर स्टार्ट हो गया क्योंकि मेरे में प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ऐसे ही पेंडिंग का प्रॉब्लम आता है। और एक प्रॉब्लम रहता है जैसे कि हम कुछ भी स्टार्ट कर रहे हैं लेकिन वो स्टार्ट तो हो गया, लेकिन कुछ समय बाद ऐप कैन डाउनलोड करके एरर आ जाता है, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, और वो इंस्टॉल नहीं होता है, डाउनलोड नहीं होता है। और एक तो फिर हम लोग जैसे इंस्टॉल कर रहे हैं तब हम लोग के में ये स्टार्ट हो जाएगा और 99% में अटक जाएगा और उसके बाद जा करके 99% में जा करके ये डाउनलोड फाइल दिखाई देने लगेगा। तो play store का यही सब प्रॉब्लम रहता है। तो सभी की सभी प्रॉब्लम हम लोग का play store का ही है, इसीलिए इन सभी का एक ही सोल्यूशन रहेगा। उसके लिए मैं सिंपल से बता रहा हूँ, ये सभी मोबाइल में वर्क करेगा, बस सेटिंग थोड़ा सा अलग हो जाएगा यार, तो उसको ध्यान रख लीजिएगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स करके मेरे में ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ये रेडमी का मोबाइल है इसीलिए ऐसा सेटिंग है। आपके में ऑल ऐप्स, ऐप्स मैनेजमेंट ऐसे करके कोई भी ऑप्शन होगा तो उसमें आपको चले जाना है। तो मैं यहाँ पर ऐप्स में आ गया। उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपके में ऑल ऐप्स करके अंदर में भी रहेगा या फिर जहाँ पर हर एक एप्लीकेशन दिखाई देता है ना, जहाँ पर हम लोग को play store मिल सकता है, उस वाले ऑप्शन पे हम लोग को आना है। तो आप अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप सभी को ट्राई कर सकते हैं। सिस्टम ऐप सेटिंग में जा सकते हैं, उसके बाद मैनेज ऐप्स में जा सकते हैं, ऐसे ट्राई कर सकते हैं। तो रेडमी में आपको मैनेज ऐप्स में जाना है और बाकी दूसरा रहेगा तो थोड़ा सा आप ढूंढिए, आपके में ऐसा सभी ऐप का लिस्ट आपके में दिखाई देना चाहिए, उस वाले ऑप्शन पे आना है यहाँ पर से। उसके बाद यहाँ पर से आपको गूगल सर्च कर लेना है। अब यहाँ पर जितना भी ऐप का आपके में लिस्ट आएगा उसमें से आपको दो एप्लीकेशन को ढूंढना है। एक तो है गूगल प्ले सर्विसेज करके ऊपर में ऑप्शन दिखाई दे रहा है और नीचे में एक ऑप्शन दिखाई देगा गूगल प्ले स्टोर करके। ये सभी मोबाइल में रहेगा, ठीक है। जितना भी एंड्रॉइड मोबाइल है सभी में रहता है, जितना में play store रहते हैं उन सभी में ये दोनों एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। तो इन दोनों का आपका क्लियर डाटा करना है। उसके लिए गूगल प्ले सर्विस को सबसे पहले हम कर लेते हैं, उसमें हम लोग को जाना है और यहाँ पर से आपको फोर्स स्टॉप पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिल रहा है नीचे में देखिए, उसमें आपको क्लिक करना है और उसके बाद फिर मैनेज स्पेस पे आप चले जाइए और यहाँ पर से आपको नीचे में क्लियर ऑल डाटा के एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो उसको क्लिक करके आपको पूरा के पूरा डाटा क्लियर कर लेना है। इससे आपका कोई भी डाटा मतलब लॉस नहीं होगा, आपका मतलब जैसे इंपॉर्टेंट फाइल होता है वो सभी डिलीट नहीं होगा बिल्कुल भी। तो आपको इसको क्लियर डाटा कर लेना है, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब उसके बाद मुझे बैक फेंक दिया गया है यहाँ पर से, तो मैं फिर से यहाँ पर गूगल सर्च कर लेता हूँ। और इसके बाद सेकंड नंबर पे हम लोग के पास गूगल प्ले स्टोर करके है, तो प्ले स्टोर को भी हम लोग को same to same clear data करना है। तो उसके लिए फिर से इसको भी हम लोग फोर्स स्टॉप कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पर ही हम लोग को क्लियर डाटा करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इसको भी हम लोग को क्लियर ऑल डाटा कर लेना है। तो देख लीजिए यार, मैं अपने मोबाइल में जबकि मेरे में प्रॉब्लम नहीं था उसके बाद भी आपके सामने मैं क्लियर डाटा करके दिखा दिया हूँ। इसका मतलब है इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर थोड़ा सा भी प्रॉब्लम होता तो मैं नहीं करता, जिनके में प्रॉब्लम होता उन्हीं को करने के लिए बोलता, लेकिन नहीं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप आसानी से अपने मोबाइल में कर सकते हैं और इससे आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो इन दोनों एप्लीकेशन का आपको क्लियर ऑल डाटा कर लेना है बस। और उसके बाद आप अपना प्ले स्टोर ओपन कीजिए और उसके बाद free fire को आप सर्च कर लीजिए। और उसके बाद जब आप इंस्टॉल करने जाएंगे तो ये जितना भी मैं प्रॉब्लम बताया था आप सभी को वो सबके सब सॉल्व हो चुका रहेगा। आपको सिंपली यहाँ पर free fire सर्च करके अपने free fire को इंस्टॉल कर लेना है और ये आसानी से डाउनलोड हो जाएगी। इस बार इसमें कोई भी एरर नहीं आएगा। बस आपके में नेटवर्क अच्छे से रहना चाहिए, मतलब आपका इंटरनेट स्पीड थोड़ा ठीक ठाक रहना चाहिए, तब जाके ये फैल नहीं होगा। लेकिन अगर कहीं इंस्टॉल हो रहा है उसी के बीच में, मतलब डाउनलोड हो रहा है उसी के बीच में आपका नेटवर्क ही गायब हो जा रहा है, तो ये तो नेटवर्क का प्रॉब्लम है यार, प्ले स्टोर का प्रॉब्लम नहीं है, तो ये मोबाइल से सॉल्व नहीं होगा, उसके लिए आपको नेटवर्क ठीक करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपका इंटरनेट ठीक है उसके बाद भी आपके प्रॉब्लम आ रहा है तो ये सब सेटिंग को करने के बाद आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सो आई होप दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो आप सभी को अच्छा लगा यार तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.